जब अंतिम यात्रा पर निकली स्वर कोकिला तो चहने वालों की आँखें नम हो गएं उनकी एक जलक के लिए हजारों की भीडु मड़ी सफेद भूनों से सजी सेना की ट्रक में आखरी यात्रा पर निकली लता मंगेशकर पूरे राज की सम्मान के साथ देश की बेटी लता को दी आखरी विदाई लता मंगेशकर का पार्थिव शरीर पहले ब्रीच केंडी एस्पताल से उनके पेड़ा रोड इस्थिद आवास लाया गया और दोपहर बारा बजे से दोपहर तीन बजे तक उनके पार्थिव शरीर को वहीं रखा गया जहां उनके अंतिम दर्शन को अमिता बच्चन समेत ते दिगज सेलेब्रिटीज पहुँचे इसके बाद लता मंगेशकर के अंतिम यात्रा के लिए आर्मी ट्रक को पूनों से सचाया गया इस ट्रक पर लता मंगेशकर की एक बड़ी तस्वीर को लगाया गया जिस पर लिखा था भाव पून श्रधान जली जिस ट्रक में लता मंगशकर को ले जाया गया उसमें उनका पूरा परिवार भी मौजूद था इस काफिले में उनके साथ उनकी छोटी बहन आशा भौसले भी थी लता मंगशकर की अंतिम यात्रा में शामिल होने के लिए बॉलिविड स्टार शाहरुखान भी शिवाजी पार्क पहुंचे थे इसके लाबा सचिन तेंदूलकर, उद्दफ ठाकरे, शरत पवार, राज ठाकरे, यूश गोये समेत एई हस्तियां वहां मौजूद थी लता जी का अंतिम संसकार शाम साढ़े शे बजे शिवाजी पार्क में किया गया लता जी के भाई हर देनाथ मंगेशकर के बेटे आदित्य ने उन्हें मुखाकनी दी